नमस्कार, कक्षा आठ एक्सरसाइज तीन पॉइंट एक क्वेश्चन नंबर छः का सी भाग हम करने जा रहे हैं। इसमें हमें एक आकृति दी गई है और हमें इस आकृति में से x का मान निकालना है। जैसा कि आप इसी आकृति में देख रहे हैं, ये एक, दो, तीन, चार, पाँच भुजाओं वाला एक पंचभुज है। इसमें ऊपर का कोण दिया हुआ है तीस डिग्री, ये है x, ये भी है x, इसका मतलब ये दोनों कोण बराबर हैं। अंदर वाला ना तो ये कोण दिया है ना ये दिया है, लेकिन इन दोनों के बाह्य कोण हमें दिए हुए हैं। अब बच्चों ध्यान से देखो, ये क्या है, इस प्रकार से ये एक लाइन है, है ना यहाँ पे। तो ये पूरा कोण कितना होता है 180। यदि ये 70 है तो ये कितना हो जाएगा, सोचिए, ये 70 है तो ये कितना होगा, ये पूरा 180 है ना, तो ये 70 है, ये कितना होगा, 180 में से 70 माइनस कर दो, तो 180 में से 70 माइनस करते हैं तो आता है 110। इसका मतलब यह जो कोण होगा ये होगा 110 डिग्री के बराबर। आया समझ बच्चों? इसको कहते हैं रैखिक युग्म, ठीक है, इसको कहते हैं रैखिक युग्म। ये आपने किया हुआ है पहले। इसी प्रकार से यहां देखो, यहां भी एक सीधी रेखा बनी है, इस पर एक इस प्रकार से कोण है, तो ये पूरा कोण कितना होता है, डी देखिए ना आपने, डी पर ये पूरा कितना होता है 180 डिग्री, 180 डिग्री पूरा है, इसमें से ये 60 है तो ये बाकी कितना रह गया, 180 में से 60 माइनस कर दो, तो 180 में से 60 माइनस करके आएगा 120। इसका मतलब ये जो अंदर वाला कोण है ये होगा 120 डिग्री के बराबर। ठीक है बच्चों, अब ये है एक पंचभुज। आपको याद होगा हमने एक क्वेश्चन में पढ़ा था कि यदि किसी बहुभुज की पांच भुजाएं हो तो उसके कोणों का योग कितना होता है, याद है आपको? अभी हमने पीछे किया था, वो होता है पांच माइनस दो गुना एक सौ अस्सी डिग्री, याद है? तो पांच माइनस दो है तीन, तीन गुना एक सौ अस्सी, अठारह तीन चौवन, यानी पाँच सौ चालीस डिग्री। कोणों का योग यानी पांच कोणों का योग, पांच कोण कौन कौन से देखो, x, फिर ये वाला भी x प्लस 110 डिग्री प्लस 120 डिग्री प्लस ऊपर वाला 30 डिग्री। यही हुए ना इस पंचभुज के पांच कोण, 30, 110, 120, x और x। तो x, x, 30, 110, 120, इन पांचों को जोड़ के 540 डिग्री आएगा। अब देखो x प्लस x ये हो गया 2x, इनको आपस में प्लस कर दो, 110 और 120 हो गया 330, 11 12 23, सॉरी 230, 230 में 30 प्लस कर दिया तो वो आ गया 260। ठीक है बच्चों, मैं इसको ऐसे भी कर सकता हूँ, 11 और 12 23, 23 और 3 26, पीछे 0, तो ये आ गया 260 डिग्री बराबर। इधर कितना है बच्चों, 540 डिग्री। ठीक है, अगले स्टेप में हम क्या करेंगे, 260 इधर प्लस हो रहा है, उधर आके माइनस हो जाएगा, 540 डिग्री माइनस 260 डिग्री, इसको माइनस कर देते हैं, ज़ीरो में से ज़ीरो गया ज़ीरो डिग्री, चार में से छः नहीं जा सकता, ये इसे उतार लेगा, चौदह में से छः गए आठ, यहाँ पाँच में से एक इसने चार ने ले लिया था, बाकी बच गया था चार, चार में से दो गए दो, तो इसका मतलब 540 में से 260 माइनस करके आया 280 डिग्री। तो अभी ये टू एक्स है, हमें निकालना है एक्स, तो हम क्या करेंगे, 280 डिग्री यहाँ आया है, दो इधर एक्स के साथ गुना हो रहा है, उधर जाके हो जाएगा भाग, तो 280 को जब दो से भाग कर देंगे तो आ जाएगा 140 डिग्री। इसका मतलब x का मान कितना आ गया है, 140 डिग्री आ गया है। यही x का मान है जो हमें निकालना था। ठीक है बच्चों, आशा करता हूं आपको यह वीडियो अच्छे से समझ आया होगा। इसमें ध्यान देने वाली बात क्या थी कि पंचभुज के अंदर वाले कोण हमें नहीं दिए थे, हमने खुद से सोचे कैसे, ये सीधी रेखा है, ये 70 है तो ये पूरा कोण 180 डिग्री का होता है, ये 70 है तो ये 110 होगा। इसी प्रकार से यहाँ पर भी ये सीधी रेखा है, देखो ये सीधी रेखा है, इसमें एक कोण है, ये 60 है तो ये पूरा होता है 180, ये 60 है तो ये होगा 120। अब इस पंचभुज के तीन कोण हमें पता थे, बाकी दोनों आपस में बराबर थे, तो हमने पांचों कोणों का योग कैसे निकाला? हमने अभी एक प्रश्न किया था जिसमें देखा था पाँच माइनस दो गुना एक सौ अस्सी कोणों का योग होता है। यदि पांच भुजाएं हैं तो पाँच माइनस दो गुना एक सौ अस्सी, आठ भुजाएं होती तो आठ माइनस दो गुना एक सौ अस्सी, है ना बच्चों, किया था ना हमने। तो देखिए x प्लस एक्स प्लस एक सौ दस प्लस एक सौ बीस प्लस तीस। अब इन सत्तर और साठ को नहीं लेना क्योंकि ये तो इस पंचभुज के बाहर वाले कोण हैं, हमने तो सिर्फ अंदर वाले कोणों का योग देखना है। तो इन तीनों को प्लस करके आया तीन सौ साठ, दो सौ साठ, वह उधर जाके पाँच सौ चालीस में से माइनस हो गया क्योंकि इधर प्लस हो रहा था। पाँच सौ चालीस में से दो सौ साठ माइनस किया तो आया दो सौ अस्सी, दो एक्स के साथ गुना हो रहा है, उधर जाके भाग हो गया, दो सौ अस्सी को दो से भाग करके आया एक सौ चालीस। इसका मतलब एक्स का मान कितना है, एक सौ चालीस। इसका मतलब यह वाला कोण भी एक्स है, ये एक सौ चालीस होगा, यह वाला कोण भी एक्स है, यह भी एक सौ चालीस डिग्री होगा। ठीक है बच्चों, आशा करता हूं आपको यह प्रश्न अच्छे से समझ आया होगा। धन्यवाद। अगर आपको अच्छे से समझ आ रहे हैं हमारे वीडियोस तो मेरे वीडियोस को बच्चों लाइक ज़रूर करना यूट्यूब पर। धन्यवाद।